So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Ambuja Cement लिमिटेड के बारे में। So guys, Ambuja cement limited में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पे स्टॉक में एक गिरावट पॉसिबल है। तो गाइस, यहाँ पर अगर देखें तो एक स्टॉक में जिस तरीके से अपसाइड डाउन मोमेंटम इसमें चल रहे थे, वहाँ से जिस तरीके से हमें ब्रेकआउट मिला था उस लेवल से भी स्टॉक नीचे की ओर आना स्टार्ट हो गया है। और यहाँ पर क्वेश्चन आ जाता है कि स्टॉक क्या फिर से एक नया लो लगाएगा। तो गाइस, काफ़ी कुछ क्वेश्चंस है यहाँ पर जिसके बारे में हम बात करेंगे और क्या ये स्टॉक फिर से 300 के नीचे जा सकता है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ बातें होंगी गाइस इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Ambuja Cement लिमिटेड के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर हम आ गए हैं Ambuja Cement लिमिटेड के ऊपर। और Ambuja Cement लिमिटेड में अगर देखें तो कहाँ पे स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया था कल के दिन, तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉक ने यहाँ पर क्लोजिंग दी थी तीन सौ सत्तावन रुपये बीस पैसे के प्राइस पे। और वही अगर बात करें तो दो रुपये बीस पैसे तक स्टॉक गिरा था। ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी वन परसेंट के हिसाब से गिरावट रही है। और गाइस, यहाँ पर स्टॉक में और गिरावट पॉसिबल है क्योंकि ये काफ़ी, अगर देखा जाए तो काफ़ी बुरी सिचुएशन हम कह सकते हैं, बट कहीं ना कहीं एक सपोर्ट भी हम कह सकते हैं। बट अगर ब्रेकडाउन मिला तो गाइस यहाँ पर स्टॉक के पास सपोर्ट नहीं बचता है, तो काफ़ी बड़ी गिरावट आ सकती है। तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे, पहले हम देख लेते हैं स्टॉक के बारे में कुछ चीज़ें। Seventy point ninety three thousand crore का स्टॉक है, इसका मार्केट कैप है, बिल्कुल मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। डिविडेंड देता है स्टॉक बिल्कुल 1.76% का। और वही अगर बात करें तो क्या हुआ था, 17 जून को तीन सौ उनसाठ रुपये के प्राइस पे स्टॉक ओपन हुआ था। हाई भी लगाया था इसने लगभग तीन सौ इकसठ रुपये जीरो पाँच पैसे का और लो लगाया था तीन सौ छप्पन रुपये पैंसठ पैसे के आसपास। वही बात कर लेते हैं इसका जो फिफ्टी टू वीक्स का हाई है और यहाँ पर आपको दिख जाएगा चार सौ दो रुपये, सॉरी गाइस चार सौ बयालीस रुपये के आसपास का और दो सौ चौहत्तर रुपये के आसपास का इसका लो भी है। तो गाइस यहाँ पर क्वेश्चन आ जाता है क्या ये फिर से अपने फिफ्टी वीक्स के जो लो है वहाँ तक जा सकता है, तो चलते हैं इसके लेवल्स के ऊपर। So guys first of all हम बात करेंगे इसके मंडे के लेवल्स के बारे में। तो मंडे के लेवल्स में आपको इन इंपॉर्टेंट लेवल्स का ध्यान में रखना होगा। तो गाइस यहाँ पर अगर ऊपर की ओर ब्रेकआउट जाता है तो ऊपर की ओर एक बड़ा मोमेंटम शिफ्ट हो सकता है, लगभग तीन सौ चौंसठ तीन सौ पैंसठ रुपये के आसपास स्टॉक जा सकता है। बट अगर इसे नीचे की ओर ब्रेकडाउन मिल गया तो एक फॉल हमें देखने को मिलेगा गाइस, एक काफ़ी तगड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है अगर ये नीचे की ओर आता है, क्योंकि यहाँ पर आप इस लेवल को समझने की कोशिश करो। यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट लेवल है, यहाँ पर जो ये लेवल आपको दिखाई दे रहा है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है।
यहाँ पे काफ़ी टाइम से स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है, सपोर्ट ले रहा है। यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, एक हाई लगा था, यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, फिर ऊपर गया, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर यहाँ पर ले रहा है सपोर्ट। तो गाइस यहाँ पर जितनी भी बार इसने सपोर्ट लिया है, एक ज़्यादा तेज स्टॉक बढ़ा नहीं है, आप देख सकते हो नीचे ही नीचे आता गया है ये। और यहाँ पर भी अगर आप ट्रेड लाइन बनाओ तो यहाँ से रेजिस्टेंस है स्टॉक में काफ़ी स्ट्रॉन्ग, तो देखना होगा कि यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जाता है या ब्रेकडाउन लेके काफ़ी हद तक नीचे आता है। तो गाइस यहीं पे आपको पता चल जाएगा कि अगर इसे ब्रेकडाउन मिला, अगर इसने नीचे की ओर ब्रेक किया, इन लेवल्स को ब्रेक कर देता है यहाँ से नीचे की ओर, तो काफ़ी हद तक ये डाउन ट्रेंड में जा सकता है, काफ़ी हद तक ये गिर सकता है। बिल्कुल यहाँ पर देखें तो क्रैश की सिचुएशन क्रिएट हो सकती है गाइस, क्रैश की सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट हो सकती हैं, क्योंकि आप इस लेवल को भी अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा। जितनी भी बार इन लेवल से स्टॉक नीचे आया है काफ़ी हद तक गिरा है, और वही आप देख सकते हो यहाँ से जब स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया तो फिर नीचे आया, फिर रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, फिर रेजिस्टेंस लेके यहाँ पर काफ़ी हद तक गिरावट हमें देखने को मिली थी। तो वही एक इम्पोर्टेंट लेवल की मैं बात कर रहा हूँ जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा गाइस। ये जो लेवल है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यही से जब ब्रेकडाउन आया था काफ़ी हद तक गिरा था स्टॉक, फिर कंसोलिडेट कर रहा है। अगर इसे ब्रेक करता है तो यह बिल्कुल 300 के नीचे आ सकता है और दो सौ छियासी रुपये के लेवल पे फिर से सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है गाइस। तो दो सौ छियासी का लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। मैंने काफ़ी टाइम पहले भी इस लेवल पे बाय करने के लिए कहा था, तो किस लिए मैंने कहा था वो मैं आगे बताऊंगा। बट गाइस यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, इस लेवल पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। यहाँ पर एक ही एडवाइस रहने वाली है, जब तक ये इस लेवल को ब्रेक नहीं करता है तब अगर आप सेफ इन्वेस्टर हो, जब तक इस लेवल को ब्रेक नहीं करता है आपको बाय की ओर नहीं जाना चाहिए, तब तक आपको इसमें वेट ही करना चाहिए। बड़े टाइम फ्रेम पर आप देखोगे तो काफ़ी बड़े मोमेंटम्स यहाँ पर शिफ्ट हुए हैं। यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर लगभग तीन बार इसे रिजेक्शन मिला है। बट जब भी इसे ब्रेकडाउन ब्रेकआउट मिला काफ़ी बड़ा जंप आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लेके बड़ा जंप आ रहा था। बट ये देख सकते हो गैस, अगर यहाँ पर ये रिजेक्शन ले लेता है तो फिर से ये नीचे की ओर आ सकता है गैस। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल है जो आपके साथ शेयर करना था। तो बढ़ते गैस आगे, इसमें अगर वॉल्यूम की बात करें तो यहाँ पर सत्रह जून की बात कर लूँ तो क्या डिलीवरीज उठाई गई थी, तो 41 लाख के आसपास की डिलीवरीज उठाई गई थी। यहाँ पर सत्रह जून की मैं बात कर रहा हूँ। और वही अगर बात करें इसमें कॉम्बिनेंट डिलीवरी, यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी क्या है तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस चौबीस लाख के आसपास की यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगी। वही अगर बात करें यहाँ पर सोलह जून का जो ट्रेड वैल्यू रहा है वो बत्तीस लाख के आसपास का रहा है और कॉम्बिनेंट डिलीवरी उन्नीस लाख के आसपास की यहाँ पर रही है गाइस। और बिल्कुल यहाँ पर ट्रेड वैल्यू कॉम्बिनेंट डिलीवरी बात कर रहे हैं हम, और वन वीक का एवरेज फोर्टी सिक्स लाख का ट्रेड वैल्यू है और twenty six lakh twenty eight lakh का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। वही अगर बात कर लें यहाँ पर वन मंथ का एवरेज तो फिफ्टी थ्री लाख का ट्रेड वैल्यू और थर्टी वन लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। अब प्राइस परफॉर्मेंस में काफ़ी अपसाइड डाउन मोमेंटम आपको देखने वाले मिलने वाले हैं, कहीं पे माइनस है कहीं पे प्लस है। अगर बात करें वन वीक की तो यहाँ पर आपको माइनस में देखने को मिलने वाला है गाइस। यहाँ पर कितना माइनस है तो माइनस टू पॉइंट फोर्टीन परसेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और साथ ही बात करें अगर वन मंथ की तो वन मंथ में आपको three point eighteen percent minus में देखने को मिलेगा। और अगर बात कर ले यहाँ पर थ्री मंथ्स की तो यहाँ पर सोलह पॉइंट सत्तर परसेंट यानी सिक्सटीन पॉइंट सेवेंटी परसेंट यहाँ पर प्लस में है। और वही अब बात कर लें अगर इसमें ईयर ऑन हाफ की तो ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर five point thirty four percent यहाँ पर माइनस में देखने को मिल जाएगा। वही बात कर लेते हैं वन ईयर का क्या परसेंटेज है, क्या परफॉर्मेंस इसका रहा है, तो three point twenty one percent ये पॉजिटिव रहा है। और वही अगर बात करें थ्री इयर्स का तो यहाँ पर आप देख सकते हो seventy three point eighty one percent यहाँ पर प्लस में है। तो गाइस यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को तो मिल रहे हैं, बट जो यहाँ पर यहाँ पर जो इसके charts पैटर्न है यहाँ पर इम्पोर्टेंट है उन्हें काफ़ी ज़्यादा। और इसमें गिरावट तब से भी आना स्टार्ट हुई थी गाइस जब अल्ट्राटेक ने उसकी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए यहाँ पर जो इनके बीच कंपटीशन चल रहा है, बड़ी टक्कर चल रही है, उनके बीच काफ़ी कुछ बड़े-बड़े डिसीजंस लिए जा रहे हैं दूसरे cement फर्म्स द्वारा भी। तो ऐसी कुछ चीज़ें यहाँ पर चल रही है, तो जिसके कारण से भी cement सेक्टर में गिरावट आई थी। बट यहाँ पर लेवल पे डिपेंड करता है काफ़ी कुछ चीज़ें। तो वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.